आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज क्विक रीडिंग सेक्शन में ये हमारी पांचवी वीडियो है। टैरो रीडिंग के माध्यम से आज हम ये जानेंगे कि जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी महीने की पाँच तारीख और चौदह तारीख, तेईस तारीख को हुआ हो, उनका जो मूलांक है वो पाँच होता है और उनके लिए मार्च का ये महीना कैसा जाएगा, मार्च में कैसा रहेगा उनका फाइनेंशियल पोजीशन, कैसी रहेगी एजुकेशन और इसके साथ साथ उनकी रिलेशनशिप। यहाँ पर थ्री कार्ड रीडिंग है और क्विक रीडिंग है। आप लोगों के लिए क्विक रीडिंग इसलिए क्योंकि आपका समय ज़्यादा ना लगे। यहाँ पर मैं एक बात आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपने पिछली चार वीडियोस नहीं देखी तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर टैरो रीडिंग के सेक्शन में आपको चारों वीडियोस मिल जाएंगी, आप अपनी रीडिंग ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आप वीडियो के साथ एंड तक बने रहें ताकि आप अपने जनरल क्वेश्चंस के बारे में जान सकें। पहला जो कार्ड है वो है पेज ऑफ कप्स। यहाँ पर पेज ऑफ कप्स रिप्रेजेंट कर रहा है कि आप में बहुत सारी क्रिएशन की एनर्जी है, आप कुछ ना कुछ नया क्रिएट करना चाहते हैं जो आपने अभी तक क्रिएट नहीं किया था। आपके दिमाग में नए नए आइडियाज़ आ रहे हैं जिसको आप सोचकर उसे इम्प्लीमेंट भी करना चाहते हैं। परंतु यहाँ पर मैं आप लोगों को कहूँगी कि थोड़ा सा आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है, ज़्यादा समझने की चीज़ों को ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जी है जो दिखाई दे रहा है वो बहुत ज़्यादा मैच्योर एनर्जी नहीं है। कप्स यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि आप इमोशनल होकर अपने प्रैक्टिकल फैसले लेंगे, इसलिए आप लोगों को बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। देखिए, कोई भी चीज़ जो फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड होती है वहाँ पर इमोशंस काम नहीं करते, आपको ज़्यादा इमोशनल होकर नहीं सोचना और कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट, बड़ा डिसीजन आपने इमोशनल होकर नहीं लेना। इसको आप समझिए और अपने रास्ते पे आगे चलने के लिए आप थोड़ा मैच्योर होने की कोशिश कीजिए। अगर आप मैच्योर खुद नहीं हो पा रहे हैं तो ऐसे में आपके घर पे कोई भी व्यक्ति है जो आपका बड़ा है, आपके पापा हैं, आपके फादर हैं, आपके दादा हैं या बॉस हैं, कोई भी आपका ऐसा व्यक्ति जो बड़ा है आपको सलाह दे सकता है, तो उससे सलाह लेकर आगे बढ़ें। आप लोगों को चाहिए कि आप एक मैच्योर एनर्जी का साथ लेकर इस समय पर आगे बढ़ें, आप लोगों को आसानी भी होगी और रास्ते भी क्लियर हो जाएंगे। आपको एक बात के लिए एडवाइस भी ज़रूर करूंगी कि कोई भी डिसीजन आपने जल्दबाजी में नहीं करना, इमेच्योरिटी में नहीं करना। आप लोग ये मत सोचिए कि आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत ज़्यादा आपकी प्लानिंग अच्छी है, क्योंकि यहाँ पर आपका लेवल अभी उतना अच्छा नहीं है कि आप सही तरीके से निर्णय ले पाएँ। तो यहाँ पर नंबर पाँच के लोगों को मैं एडवाइस करूँगी कि मार्च के महीने में कम से कम आप किसी की सलाह के साथ काम करें और अकेले में डिसीजन लेने की कोशिश ना करें और जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें। तो इसका आपको बात को समझना होगा, तभी आप सही फैसले ले पाएंगे, तभी आप सही तरीके से ग्रो कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं अगली रीडिंग की तरफ जो है एजुकेशन को लेकर। एजुकेशन में आप लोगों को क्या करना चाहिए, कहाँ पर आप लोगों के लिए एनर्जी स्टक हो रही है, चलिए बात करते हैं।
ये जो नेक्स्ट कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स, ये भी इमोशंस को रिप्रेजेंट कर रहा है, परंतु यहाँ पर आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा स्टेबल नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर आप ओवर इमोशनल नहीं हैं। आप लोगों के लिए एजुकेशन को लेकर ये कार्ड बहुत अच्छा है, आपको स्टेबिलिटी भी देगा, मैच्योरिटी भी देगा, कामनेस भी देगा और सेंसिटिविटी भी देगा। तो आप हर तरीके से अपनी एजुकेशन के लिए अच्छा कर पाएंगे। देखिए, एक मैच्योर बिहेवियर जब आप करते हैं और बहुत शांति के साथ करते हैं तो डिसीजंस भी सही होते हैं, फैसले सही होते हैं और इसके साथ साथ आप एजुकेशन में बहुत ज़्यादा ग्रो कर पाएंगे। मार्च का महीना एजुकेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाने वाला है, तो आप बच्चों को कोई घबराने की ज़रूरत नहीं। अगर आप बच्चों के लेवल से थोड़ा बड़े हो चुके हैं, आप अपने करियर के लिए आगे जाना चाहते हैं, तो एजुकेशन जिस फील्ड में आपने ली है उसी फील्ड में ही आपको करियर बनाने का मौका मिल सकता है। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है आप लोगों के लिए कि आपका जहां भी आपने करियर चूज़ करना है आप उसे ट्राई ज़रूर कीजिए। आपने जिस फील्ड में एजुकेशन ली है वहां पर आपको काफ़ी अच्छी तरक्की मिल सकती है। और ऐसे में अगर आपको किसी भी व्यक्ति की हेल्प चाहिए, किसी की मदद चाहिए, तो वो आपके घर में आपकी मदर हो सकती हैं, आपकी बहन हो सकती हैं जो आपसे उम्र में बड़ी हो, और इसके साथ साथ आपकी कोई पार्टनर भी हो सकती हैं। तो कोई फीमेल एनर्जी आपकी मदद के लिए आगे आएगी और आपको उसकी मदद ले भी लेनी चाहिए, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी, आपको बहुत फ़ायदा देगी, एजुकेशन में आपको आगे बढ़ने में मदद करेगी। तो इस तरह से फीमेल एनर्जी की आप हेल्प ज़रूर लें अगर आप अपने एजुकेशन को ग्रो करना चाहते हैं, करियर को ग्रो करना चाहते हैं। चलिए नेक्स्ट कार्ड की तरफ चलते हैं, जो है आपके रिलेशनशिप का कार्ड। नंबर पाँच के लोगों के लिए कैसे रहेंगे रिलेशनशिप, चलिए आगे जानते हैं। यहाँ पर ये कार्ड है एट ऑफ वैंड्स, जो बहुत सारी एनर्जी को दिखा रहा है। आप अपने रिलेशंस को आगे बढ़ाने के लिए दोनों मिलकर काम करेंगे। दोनों एनर्जीज बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर पार्टनर एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे की बात को समझेंगे। कोई गुड न्यूज़ आपको इस समय पर रिलेशनशिप को लेकर मिल सकती है। यहाँ पर शादी हो सकती है। अगर आप बेबी की वेट कर रहे हैं, जो लोग पहले ही पार्टनर हैं, तो यहाँ पर आपको वो भी गुड न्यूज़ मार्च के महीने में मिल सकती है। नंबर पाँच के लिए ये बहुत ही अच्छी खबर है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ ना कुछ अच्छा सुनने को ज़रूर मिलेगा। कोई पार्टी हो सकती है, कोई सेलिब्रेशन हो सकती है। बहुत ही एनर्जी के साथ आप एक दूसरे के रिलेशन को आगे बढ़ाने में, ग्रो करने में एक दूसरे की हेल्प करेंगे। एट ऑफ वैंड्स कम्युनिकेशन का कार्ड है। ये बहुत ही अच्छा कार्ड है उन लोगों के लिए जिनके रिलेशनशिप पहले से अच्छे नहीं चल रहे थे, तो वो भी इस समय पर बैठकर बात कर सकते हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ऐसा महसूस होगा कि कई देर से जो बातें बंद हो चुकी थी वो भी दोबारा होने लगी हैं, आपको अच्छा फील होने लगा है, रिलेशनशिप आगे बढ़ रहे हैं। और जो बातें ख़त्म हो चुकी थी, ऐसा लग रहा था रिलेशनशिप ख़त्म होने वाला है, उन लोगों की भी रिलेशनशिप दोबारा चलनी शुरू हो सकती है। तो ऐसी एक्शन की एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। आप लोगों के रिलेशनशिप बहुत ही बढ़िया चलने वाले हैं, तो ये आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। आप इसको एंजॉय कीजिए, अपने रिलेशंस को आगे बढ़ने का मौका दीजिए। रिलेशंस का आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी होता है लाइफ में। अकेले चलने से कुछ नहीं होता जब तक आपके आसपास आपको प्यार करने वाले लव्ड वंस ना हो। यहाँ पर एक बात ज़रूर कहूँगी कि आपके करियर के लिए थोड़ा सा सेंसिटिव पॉइंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो इसके लिए मार्च के महीने में आप लोगों को छोटी सी एक रेमेडी बता देती हूँ। करियर के लिहाज से अगर आप ये रेमेडी कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं जो नेगेटिव एनर्जी दिखाई दे रही है, जो थोड़ी सी डलनेस दिखाई दे रही है और इमेच्योरिटी दिखाई दे रही है, आप उसको दूर कर पाएंगे। आपने मार्च के मंथ में क्या करना है, शुक्रवार के दिन, देखिए ये वीनस का कार्ड है, आप लोगों को शुक्रवार के दिन ये रेमेडी करनी है। अगर आप इसे करते हैं तो आपको ज़रूर अच्छा भी लगेगा और आपकी नेगेटिव एनर्जीज दूर हो जाएंगी। लक्ष्मी माता के मंदिर में चले जाएं और वहां पर थोड़ा सा इत्र आप माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। ऐसा करने से आपका शुक्र मजबूत हो जाएगा, आप लोगों की इमेच्योरिटी दूर हो जाएगी, लक्ष्मी माँ प्रसन्न होंगी और आपके करियर में जो भी दिक्कतें हैं वो सब दूर होने लगेंगी। तो इस तरह से आप इस छोटी सी रेमेडी को कीजिए। और ये रीडिंग अगर आपके साथ रेजोनेट की हो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए, बताइए ज़रूर आप लोगों को कैसी लगी वीडियो, और अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।